पहचाने न हवे रंगदारी के, कि कदर न कर कलाकारी के।
अक्षरा हैं हम।
लाखों दिल के कोई न है जनी बूझा नाचे ऐनी साटा में।
देखिए, भोजपुरी इंडस्ट्री की अभिनेत्री और Bihar की शेरनी कही जाने वाली Akshara singh कोई गाना लेकर आए और Akshara singh के आए हुए गाने को भोजपुरी के Power Star Pawan Singh, जो Akshara singh के एक्स बॉयफ्रेंड भी रह चुके हैं, उनसे ना जोड़कर देखा जाए ऐसा हो ही नहीं सकता। आपको बता दें कि पवन सिंह भले ही कोई गाना लाएं तो Akshara singh से उस गाने को जोड़ा जाए या ना जोड़ा जाए, लेकिन अक्षरा कभी भी कोई गाना लाती हैं तो उस गाने को पवन सिंह से जोड़ दिया जाता है और पवन के समर्थक ये कहना शुरू कर देते हैं कि Akshara singh ने ये गाना पवन भैया के लिए ही लाया है। ये Akshara singh के साथ अक्सर देखने को मिलता है। Akshara singh हालांकि कई बार आकर स्पष्टीकरण भी देती हैं कि कोई भी गाना किसी का बपौती नहीं होता, गाना कोई किसी के लिए नहीं गाता है, ना कोई किसी को टारगेट करता है। गाना है, राइटर लिखता है, सिंगर गाता है, इसलिए मेरे गाने को कोई व्यक्ति विशेष पर ना ले। अब ये सारी बातें हम इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि हाल ही में Akshara singh का एक नया गाना आया है और अक्षरा के उस गाने को भी लेकर फिर से बवाल मचा हुआ है और अक्षरा के उस गाने को लेकर पूरी भोजपुरी इंडस्ट्री में ये माहौल बना हुआ है कि ये गाना भी Akshara singh ने पवन सिंह के लिए ही लाया है। अब वो गाना कौन है, क्या है, तो आपको बता दें कि गाना जो है वो उस गाने का नाम है तोहर कट्टा से ज्यादा पावर बहमरा और ये गाना जो है वो हारमोनिया रिकॉर्ड के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से आया है और इस गाने को आए हुए एक दिन हुए हैं और एक दिन के अंदर ये जो गाना है ये पचास हजार व्यूज मात्र बटोरा है। अब हम बात करें इस गाने के मेकर्स के, तो इस गाने में सिर्फ Akshara singh की आवाज है। इस गाने को लिखा है प्रफुल्ल तिवारी ने और म्यूजिक दिया है आरजे किंग ने। और इस गाने में आपको Akshara singh के साथ विशाल सिंह नजर आ रहे होंगे। वो विशाल सिंह जो अक्सर Akshara singh के साथ उनके गाने में नजर आते हैं और कई बार ये कहा जाता है कि विशाल सिंह Akshara singh के बॉयफ्रेंड हैं। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है, अक्षरा विशाल को छोटा भाई मानती है और विशाल अक्षरा को दीदी बोलते हैं। अब हम बात करते हैं गाने की कि आखिर इस गाने को पवन सिंह से क्यों जोड़ा जा रहा है। तो आपको बता दें कि जब आप इस पूरे गाने को सुनिएगा, इस गाने का वीडियो देखिएगा, गाने के बोल को समझिएगा, तो आपको भी ये लगेगा कि कहीं ना कहीं Akshara singh ने इस गाने में पवन सिंह को टारगेट किया है और यही वजह है कि पवन के फैंस को भी लग रहा है कि Akshara singh ने पवन सिंह के लिए ही इस गाने को गाया है। आपको बता दें कि इस गाने के बीच बीच में अक्षरा ने दो तीन डायलॉग भी मारे हैं। कभी वो बेलूरा बोलती हैं, कभी वो बनरा बोलती हैं, कभी वो बहुत मार मारब बोलती हैं। और आप सबको पता है कि बहुत मार मारब वाला वीडियो पवन सिंह का खूब ज्यादा वायरल है। आप सबने देखा होगा किस प्रकार से पवन सिंह होली के टाइम लाइव आए थे और लाइव आकर वो किस तरीके से आ, महेश पांडे जो कि यूट्यूबर हैं उनको गुस्से में लाइव आकर डांटते हुए कहे थे कि बहुत मार मारा पवन का ये वीडियो खूब ज़्यादा वायरल हुआ था। आज भी मीम्स उसके वायरल होते हैं और अक्षरा ने जब उस लाइन को आ, अपने गाने में बोला है तो लोगों ने कहना शुरू किया कि अक्षरा ने वो लाइन वहीं से उठाया है। हालांकि अब इस बात पे कितनी सच्चाई है ये तो अक्षरा ही जानती होंगी और जिसने गाना लिखा है उसको बेहतर पता होगा कि क्या कुछ सोचकर इस गाने को लिखा है। लेकिन पवन के फैंस ने इस गाने के रिलीज होने के बाद से ही Akshara singh को ट्रॉल करना शुरू कर दिया और ये कहना शुरू कर दिया कि Akshara singh pawansingh से ऊपर कभी बढ़ ही नहीं सकती। अक्षरा कंट्रोवर्सी में ही रहकर अपना नाम कमाना चाहती हैं। अक्षरा को पता है कि जब जब हम पवन को टारगेट करेंगे, जब जब पवन पर गाने लाएंगे, जब जब पवन के नाम का विवाद करेंगे, तब तब हम लाइमलाइट में बने रहेंगे। वरना Akshara singh को भी पता है कि ना उनके एक्टिंग में दम है, ना उनके गायकी में दम है। अक्षरा को तो बनाने वाले ही पवन सिंह है। अक्षरा का, अक्षरा जो इतना नाम और शोहरत बटोरी है वो सिर्फ और सिर्फ पवन सिंह की वजह से ही पॉसिबल हो पाया है। वरना अगर अक्षरा पवन सिंह से नहीं जुड़ी होती तो लोग कभी जानते ही नहीं कि Akshara singh के नाम की कोई एक्ट्रेस भी है जो भोजपुरी इंडस्ट्री में एग्जिस्ट करती है। आपको बता दें कि इस गाने के आने से ही पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में एक तरफा माहौल पवन सिंह के लिए बना हुआ है और पवन के जो समर्थक है वो अक्षरा के इस गाने पर कई तरह के कमेंट भी कर रहे हैं और ये लिख रहे हैं कि आपका पावर और आपके व्यूज एंड लाइक से ही पता चल रहा है। आगे किसी ने लिखा है कि आ, पवन सिंह को लेकर ही कई तरीके के कमेंट आ रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि कौन-कौन ये मानता है कि ये पवन सिंह की देन है। ऐसे कई लोग हैं जो पवन सिंह का नाम का कमेंट कर रहे हैं, पावर स्टार पवन सिंह। कई लोगों ने ये भी लिखा कि हम समझ रहे हैं कि आ, आपको इतनी प्रॉब्लम क्यों हो रही है, आपको फिर से डोज चाहिए। इस तरीके के कमेंट जो है वो अक्षरा के गाने में लगातार आ रहे हैं और जब आप अक्षरा का इस गाने का कमेंट सेक्शन खोलिएगा तो आपको भी ये समझ में आएगा, दिखेगा कि पवन सिंह के फैंस अक्षरा को कितने गंदे तरीके से ट्रॉल कर रहे हैं। बाकी आप इस पूरे गाने को अगर सुने हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या आपको भी लगता है कि Akshara singh ने इस गाने के माध्यम से पवन सिंह को टारगेट किया है और ये गाना पवन सिंह के लिए ही लाया है। इसी के साथ इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।